राश्पिता महत्मा गांधी की यादे इंदोर से भी जुड़ी है 100 साल पहले हिंदी का प्रिचार प्रिसार इंदोर से पूरे देश में पहुचाने के लिए राश्पिता महत्मा गांधी यहां आए थे एक दिन बाद 29 मार्च 1988 को आठवे हिंदी साहित्य सम्मिलन के मंच से महत्मा गांधी ने 15,000 लोगों को संबोधित करते हुए हिंदी के प्रिचार प्रिसार का शंखनाद किया था बापु ने महराजा होलकर से अनुरोध किया था कि अपने राज़ के सभी डिपार्टमेंट में हिंदी का प्रियोक कर इसे बढ़ावा दे हिंदी के प्रिचार प्रिसार के लिए महराजा होलकर ने 10,000 रुपए का दान महत्मा गांधी को दिया था महत्मा गांधी इस दौरान चार दिन इंदौर में ही रुखे थे 28 मार्च 2018 को महत्मा गांधी होलकर स्ट्रीट रेलवे से इंदौर आये थे बापु को चुलूस में लिचाने के लिए चार घोड़े वाली बगगी सजाई गई थी लेकिन मौझूद चनसमू ने बगगी को घोड़ों से अलग कर दिया और खुद अपने हाथ से बगगी खीचने लगे थे प्रिटीश सरकार ने अपने नोटों और सिकों पर से हिंदी के अक्षरों को हटा लिया था सम्मेलन में इसे पुना अमल में लाने की आवाजे उठाई गई थी यह प्रस्ताव इंदोर के सर सेथ हुकुम चन ने प्रस्तूत किया था इसका समर्थन महत्मा गांधी और सभा में मौझूद बाकी लोगों ने भी किया था